नमसकार दोस्तों, सागत है अपका अमंग किकेडमी एटो जैड में इसके पहले वाली वीडियो अपने देखा था जैमती में देखा था मूल गडती आउधारना जो होती है मूल जैमती आउधारना है इस पर अधारित अपने पहले देखा था क्या देखा था पहले अपन देख चुके थे समतल आकरतियां क्या होती है साथी साथ देखा था वक्रतल आकरतियां समतल जयमती आकरतियां क्या होती है ठोस जयमती आकरतियां क्या होती है बिंदू देखा सन्रेक बिंदू असन्रेक बिंदू और रेखा देखा रेखा खंड ने ख़्टिक है अब इस देखेंगे अपन किया समांतर में देखेंगे वो साथ में अब से पूँछे आते हैं सबस्क्राइब करें नहीं कि छिडिए च्ग कर एख फिरह नहीं किया सब्सक्राइब कर ले रेखाओं की जैसे कि समांतर उसके नाम से ही उच्छारत होता है समान अंतर समांतर के लिए आप दो भागर बाटेंगे तो समान और अंतर मतलब मैं ऐसी रेखा हैं जिनके बीच में अंतर समान हो वो क्या हो जाएंगी समांतर रेखाएं कहलाएंगी आप इसकी विसेशता क्य बोला जाता है समानता रेका और एक दूसे को कभी नहीं करते हैं के रहते हैं your नहीं काटती है बस इतना ही पूछ जाएगा अपसे सबसे ज़ी नहीं पूछ लाइगा एक दूसरे को कभी नहीं काटती है रेखाओं के बीच की दूरी क्या होती है समान होती है इसलिए बोलते हैं इसको समान अंतर रेखाएं ठीक है इसके बाद में हैं आपका आसमान तर रेखाएं दिसा और दूरी समान नहीं होती है ना तो इनमें दूरी समान होती है नहीं इन में दिशा समान होती है यह क्या होती है आसमांतर है वहां समान है मतलब समान है इसलिए इनको प्रीकाब इस प्रिकाफ से खीर दी और दी दे ना तो में ज्यादा देख रही मुझे ज्यादा देख रही है ज्यादा देख रही है तो दूरी ना तो दिसा दिसा भी अलग-अलग है वह दूरी भी अलग-अलग है और इसका अंतर यहाँ पर देखो यहाँ पर इसका अंतर वह सितना देख रहा है वह यहाँ पर इसका अंतर देख लेकर अंतर क्या होता है अंतर समाल नहीं हो सकता किसी भी हाला तो इसका दूरी और दिशा क्या होती है अब बात करें संगामी रेखाओं की संगामी रेखाओं क्या होती हैं तीन या तीन से अधिक रेखाओं एक ही बिंदू पर मिलती हैं जब तीन या तीन से अधिक हैं होती हैं संगामी रेखा हैं और जिस बिंदू पर मिंती हैं वो क्या होता है संगामी बिंदू होता है अब जब जनरली आपने देखा होगा संगामी जैसे कि उसके नाम से तो चारेस होता है संगाम, मतलब में संगम, संगम वाला नवर्ड संगम, मतलब में जहां पर किसी का मिलन होता हुआ ही तो होता है संगम, तो संग यहां पर रेखाओं का मिलन हो रहा तो क्या हो जाएगा, संगाम ही रेखा हो जाएंगी, ठीक है, वो जो बिंदू होगा, वो ये रेखा गई है एक ये रेखा गई है और एक ये रेखा गई है एक ये रेखा गई है एक ये रेखा गई है तीन या तीन से अधिक रेखां कितनी भी हो सकते हैं ठीक है तो ये जो कहलाएगा ये जो बिंदू होगा वो क्या होगा संगम बिंदू हो जाएगा ठीक है यह जो रेखा है यह जो रेखा है जो कहीं है यहाँ पर एक बिंदू पर पहुंच रही है जे रेखा है क्या कलाएगी जे रेखा है जो होगी वो होगी संगामी रेखा होगी गेए कितनी भी रेखाय हो जब किसी एक बिंदू पर मिलती है उन का इस की बाद में देखेंगे पर प्रती छेडी रेखाय है और प्रती छेीड बिंदू बनाती है मतरब मैं जब दो रेखाय एक दूसरे को काड़ती है तो वो क्या कहलाती प्रतिछेद रेखाएं कहलाती है वो जिस इस्थान पर काटती है वो बिंदू कहलाता है प्रतिछेद बिंदू यदि मैं आपको बात करूँ रेखा बनाओं यदि मैंने एक ये रेखा बना दी है A और B एक जे रेखा है और एक और रेखा है मैंने इस प्रकार से खेंती जे बुलाई क्या C और D ये रेखा हुआ ठीक है यदि एक A और B रेखा है ठीक है तो A B को C D ने काटा लेकर दोनों रेखाएं एक दूसरे को काट रही है इसलिए क्या होती है प्रति छेदी रेखाएं के लाती है क्या सी प्रति प्रतिशली रखांगर होगा इतना संगामी रेखांगर होगो मो क्या होता है और साथ-साथ पींचे समयंता रेख़ें इसके गाता है संपाती रेखाएंचोहैं कि जब डूर दूसरे और रेखाएं कि संपाति आपने चपाती देखा होगbei रोटी एक की ऊपाती से आप को गयात है शब्ढ़ाद की क्या सबस्केào संपाती से अपकbnा रखना जैसे चपाती एक तूसरी के ऊपर रखी रहती है एक के ऊपर एक रखी होती है मतलब देखाएंगी एक रिखेगी एक रिखेगे तो क्या होता है इसमें shouting और दो से अधिक यह तो भी हो सकती इन और से अधिक हो सकती है एक संपाति रिखर नहीं होती है ठीक है एक लीरेखा बना दी बैने यह ओर भी इसी को ऊपर तो सबकेक हमना नीचे में उपर इपनीन किसी के उपर नीचे के नी करना को से के विए एक है क्टैक कि यहार ऋढ़ी से सबस्क्राइब है कि ता दूसरी के ऊपर होंगी वह क्या कहलाएंगी संपाथी रेखा तीक चपाती से चपाती एक दूसरी को उपर रखी रहती है वही होती है संपाती रेखा ठीक है इसके बाद में हैं लंब रेखा बहुत है इस पर से कोशन हमें सब कुछा आता है तो लम रेखा यहां पर यहां पर देखेंगे तो यहां पर भी नब बनेगा इसाथ ही साथ में जे C और D इस पर लंब डाला गया है तो इसके लिए क्या रहते हैं लंब पर लंब के लिए यह लगते हैं इस प्रिकार से लंब रहे हैं इस प्रिकार से पूंचा जाता है जो आपके छोटी चोटी ऑप्सिन मिलते हैं आपको टेक्ट जाम दे रहे हैं आप मास्टर वरने वाले ठीक है यह कौण कितने का बनता है 90 अधा साध ही लेकर आपसे सर्फ यही कुशन पुचल आएगा कि जो लंब रेखा है यह किसी रेखा पर पढ़ती है तो कौण कितने का बनता है जो कितने के वंतना में देग अधिक शराल से पूद ख 지원 किर्यक रेका जबू या दो से स्भी समस्ते हैं को कौई अणध रेखा का सरं समंतर रेखों को कोई अन्न रेखा काटी ने तो हुआ है जो रेखा काटी हुआ है तपने देखा होगा यहाँ पर आप देखा रे देखा इ 빨리 रेखा यहां पर निया है पर 16wwww यहां पर 26 दनी रेका दिक काल रहता है लेकर जब क्या होगा 12 या दो से अधेक यहां पर देखिए यहां पर देखिए यह समानतर रेखाओं के बाएं बता रहा हूं जब दो या दो से एक जे रेखा एक जे रेखा ठीक है यह बिल्कुल समानतर है एक भी हो गई यहां पर देखिए यहां पर दोनों का बीच का अंतर यहां पर भी समान तो इन जब रेखाओं का अंतर क्या होता है कितनी हो गते हैं कि यह नगे ंतर रेख्या किकलाइब यह जो रेख्या है यह क्या कहलागे प्रतिछ्झी कर दाए अब यहां तक आपको समझ में आ गया होगा किस प्रकाश से आपको देखना है इसका जी अधारना है मुकरूप से इसकी जो अधारना है रेखाओं की और बिंदु की यहां पर बचता है जो सबसे पहले पर देखेंगे बखर के इस पर दारत भी एक चोटा से वीडियो बना दो तो मेरी फिस पसंद आया है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले विडियो को लाइक कर दें और किसी परकार के सवाल पूंत फो भी कमेंट Stunden कर दें और एक कोंड कर देनी है यहां पर एक को सब्सक्राइब है ये कौन सी रेखा है कि ये क्कुरशन दिया हुआ है यह पेखा है कि ऑपर जो है एक और रेखा मैंने बना दी है क्या तो यहटी जो है आपको बताना है के ऐसी ली किस परकार की रेखा है के टेख सीडी कि इसमें लिखना है आपको इसके बीच का संबंद्र लिखना है कि सीडी जो रेखा है वह एबी के ऊपर किस प्रकार की रहे हैं बस सिंपल सा कुस्ट्टन यदि आपने मिलते हैं एक नए वीडियो में तक तक प्री नमस्कार